नमस्कार स्वागत है हमारी खास पेशकर्ष्ट में जिसका नाम है परिक्षा का अंतिजार क्योंकि हर्याना लोग सिवायोग ने बड़ा फैस्ता लेते वे रद हुई एक्सी एस की परिक्षा को दुबारा करवाने का बड़ा फैस्ता लिया है अब परिक्षा 10 जुलाई को या आई जित होनी है और आपको ये भी बता दें कि प्रिमलिम्रेरी और डेंटल परिक्ष्टर्जन की जो परिक्षा है उसमें बड़ी गड़़ी के चलते इसको रद कि स्टेट विजिलेंस ब्यूरो ने एक्पी हैस्सी के ततकालिन डिप्टी सेक्रेटरी अनिल नागर के साथ कहीं अधिकारियों को गरफतार भी किया था वहीं अनिल नागर से कहीं करोणों की नगदी भी इसमें जब की गई थी और महीं रद परिक्षा को लेकर फरिदाबाद के चात्रों ने क्या कुछ कहा है वो सुन लेते हैं इस परिशा के बारे में कहाना जवंगी सरकार का पतानी किस तरीके से सरकार ने ये रूर लेगुलेशन बना रखे हैं कि इतना करप्षन आगया कि फर्स पेपर हुआ उसमें पेपर लीक हुए अब हमें नहीं पता वो किसकी गलती थी गौर्मेंट की गलती थी या अदर प परिक्षा में तो उनके लिए सही भी और अगर जिन बच्चों के रिजल्ट नहीं आया है वो कैसे करें सर ऐसा है जिन बच्चोंने त्यारी की वही थी उनके लिए तो अच्छी बात है वो दोबारा प्रिक्षा देंगे क्वालिफाइश हो जाएंगे लेकिन जिन्होंने रोड़ किया हुआ था मैं यहीं कहना चाहूंगा कि उनको बाहरा रखा जाए परिक्षा से और ताउमर तक उनको परिक्षा से वंचित बिए जाए जाए दूकर इसके लिए निजा गृणुvent का धन्यावाद देना चाहूंगा कि अगवर्में जो हैं परिख्या निकाली है तो यह चाहत्रों को आपने सुना वहीं हारियाना लोग सभायोग ने है जो एक्जाम लिया था वो रद कर दिया और इसके साथ ही डेंटल की परिख्या को भी हर्याना लोग से भायुग ने रद कर दिया है इसके साथ ही डेंटल सर्जिन की परिक्षा को भी हर्याना लोकसिवायोग ने रद कर दिया है। हर्याना पब्लिक सर्विस कमिशन पर विपक्ष ने सवाल उठाए। साती साथ परदेश के तमाम युवाओं ने एक तरह से हर्याना लोकसिवायोग की कारेसली पर सवाल खड़े किये। जिसके बाद इस पूरे मामले की विजलेस जांच शुरू हुई। विजलेस जांच के चलते अभी हाली में ही हर्याना लोकसिवायोग ने एच्चिस की परिक्षा जो 12 सितंबर 2021 को ली गई थी उसे रद कर दिया है। और इन दोनों ही परिक्षाओं को अब जुलाईव और जून में लेने का फैसला हुआ है। इसके साथ साथ इस पूरे मामले में एक जो नोटीस जारी किया है एच्च पी असी ने उसमें ये भी कहा गया है कि दोनों ही परिक्षाओं में जब विज्यापन जारी हुआ था और उसके बाद जो परिक्षा ली गई थी सितंबर 2021 में उस वक्त जिन अभ्यारतियों को यो परिक्षा के लिए और डेंटल सर्जन की 19 जून 2022 को हने वाली परिक्षा के लिए आविदन नहीं कर सकेगा नए आविदन के लिए कोई अनुमती इसमें नहीं रहेगी लेकिन जो पुराने आविदक हैं जो उस वक्त योग्ये थे उने ही इन दोनों ही परिक्षाओं में श अनिल लागर की डिप्टी सेकेट्री कीछ मामले में गर्फतारी हुई और गर्फतारी के बाद जो है वो पूरा घ्रत्ना करब जिस तरीके से हुआ सरकार की उपर दबाओ बढ़ा सरकार की इस मामले में मुश्किले बढ़ी एच्पियस को इस मामले में जवाब जो है वो यूआ दो हजार 21 में इस परिक्षा को देने वाले थे उन्हें अब 2022 मेंuana फिर से परिक्षा देनी होगी लेकिन इस बीच बाकी जो यूआ हैं वो क्योग नहीं सबर्तİ में शामिल हो सकते हैं जब इस तेली पर सवाल उठा रे लेकिन हर्याना लोक शेवायोग पारदरस्था निसपक्स्ता की बात करते हुए यह पुरों में लिखित प्रिक्षा games ली इने प्रिक्षा ने का फैसला हुआ है लेकिन छीघ्ष करते हुआ देखना नहीं होगा विजेंदर सिंग के साथ पावंद स्यूमर जन्रता टीवी पंचकुला तो हर्याना लोग से बायोग ने हैस का जो एक्जाम था वो रद कर दिया इसके साथ ही डेंटल की परिक्षा को भी रद कर दिया गया है लेकिन छात्रों के तरफ सा आकरोश साब्तौर पर नजर आ रहा कर दो एक पर लेकिशा लेवा है